Hey guys, welcome back to my channel mydivine vlog. I hope आप लोग बहुत मज़े में होंगे, मैं भी बहुत मज़े में हूँ। और मैंने अपना पेपर सारा ख़त्म कर दिया है। आप लोग अभी अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं कुछ लीव्स है। ये क्या चीज़ के लीव्स है, ये क्या चीज़ के प्लांट है, आप लोग गेस करके बताइए कि क्या है कमेंट बॉक्स में। और मैं आपको अभी बताती हूँ, ये है तेज पत्ते के प्लांट। जी हाँ, इसे इंग्लिश में bay leaves कह सकते हैं। इसे आप अपने चाय में यूज़ कर सकते हैं। इसे जलाकर मच्छर जो होते हैं उसे भगा सकते हैं, निगेटिविटी हटा सकते हैं अपने घरों से। तो मैं आज आपको बताती हूँ कि आप अपने घरों में तेज़पत्ते के प्लांट्स कैसे लगा सकते हैं। मैंने एक नर्सरी से ये तेज़पत्ते का पौधा लेके आया है। ये छोटा ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। और इसके बारे में मैं ये भी बता देती हूँ, ये स्लो ग्रोइंग प्लांट है, तो ये जल्दी नहीं बड़ा होता है, ये धीरे धीरे करके बड़ा होता है। तो मैं इसे अब लगा रही हूँ एक गमले में। इस पौधे को लगाने के लिए आप कोई सा भी सॉइल यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए प्रॉपर चाहिए नहीं कि हमें ये सॉइल चाहिए या वो सॉइल चाहिए। इसके लिए नॉर्मल जो मिट्टी होती है वही मिट्टी में हम लोग कोकोपिट और वर्मी कंपोस्ट, सैंड थोड़ा सा मिला के मिट्टी के साथ मिक्स करके इसे लगा देंगे। तो इसे लगाने का प्रोसेस तो आप सभी अपने स्क्रीन पे देख ही रहे हैं। तब तक मैं इसके कुछ फ़ायदे बता देती हूँ। आप सभी तेज़पत्ते को अपने डेली यूज़ किचन में देखते हैं। इसे अपने सब्जी में, पुलाव में, बिरयानी में स्पेशली डालते हैं टेस्ट इन्हेंस करने के लिए। तो मैं आज आपको बताती हूँ, इसे आप अपने हेयर ग्रोथ के लिए, अपने डायबिटीज़ के लिए, अपने लीवर के लिए, अपने हार्ट के लिए, सभी ऑर्गन्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अगर किसी को अल्सर है तो ये आप तेज़पत्ता खाना अपने डेली यूज़ में स्टार्ट कर दीजिए, आपका अल्सर छू मंतर की तरह भाग जाएगा। और आप इसे डायरेक्टली नहीं खाइएगा, अगर आप डायरेक्टली खाइएगा तो ये आपके गले में जाके फंस जाएगी और बहुत प्रॉब्लम करेगी। इसलिए आप इसे अपने खाने में यूज़ कीजिए और खाना खाने समय में इस तेज़पत्ते को आप अपने खाने से बाहर निकाल दीजिए, उसके बाद आप खाना खाइए, क्योंकि खाने में इसका सारा फ्लेवर आ चुका है और ये खाने के माध्यम से हमारे शरीर के अंदर पहुँच जाएगा। तो ये हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो आप सभी ये देखिए कि मैं कैसे इस प्लांट को लगा रही हूँ। इसके लिए मैंने हाफ मिट्टी भरा था पॉट में, उसके बाद इस प्लांट को निकाल के और उसमें से प्लांट में जितनी गीली मिट्टी थी वो भी थोड़ा सा हटा दिया। प्लांट को मिट्टी के साथ रख के ऊपर से मैंने और मिट्टी डाल के इसे फील कर दिया और हल्के हाथों से इसे दबा दिया। दबाने के बाद इसे पानी थोड़ा सा दिया और इससे आप लोग को वेरी श्योर शाम को ही लगाना है। कोई भी प्लांट मैं बताती हूँ, शाम को ही लगाइए। सुबह के धूप में और दोपहर की धूप में बिल्कुल भी नहीं लगानी चाहिए कोई भी प्लांट। इसे शाम के टाइम में लगाइए और इसे दो दिन तक शेडेड एरिया में रखिए। उसके बाद प्रॉपर लाइट, सनलाइट में इसे डालिए। इसको सबसे ज़्यादा सनलाइट की ज़रूरत है। और मैं अभी बता देती हूँ कि मैंने इसे गलत टाइम पे लगाया है, इसे विंटर में बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए। बट मैं क्या करूँ, मैं नर्सरी में बहुत दिन से बोल रही थी मुझे चाहिए ये प्लांट, और ये प्लांट ये ठंड में मुझे मिली है, तो इसका केयर करना पड़ेगा क्योंकि ये सबसे ज़्यादा बारिश के मौसम में लगाई जाती है प्लांट, जो ईज़िली ग्रो हो जाती है। तो मुझे इसका भी केयर करना पड़ेगा। और अभी देख सकते हैं आप इसके पत्ते हल्के हल्के मुरझाए मुरझाए हैं, तो इसे मैं प्रॉपर धूप में रखूँगी तो ये फिर फ्रेश हो जाएंगे। तो इसे प्रॉपर सनलाइट में ही आपको रखनी है क्योंकि अब ठंड का मौसम आ गया है, इसमें कम पानी देना, जब तक ऊपर की लेयर सूख नहीं जाती है तब तक आप पानी नहीं दीजिएगा। और तब देखिए जिसका जो पूरी तरीके से ग्रीन पत्ती होगी उसी को आप तोड़ के अपने खाने में यूज़ कीजिएगा। जो लाइट ग्रीन पत्ती होंगे उसे नहीं यूज़ करना है, क्योंकि लाइट ग्रीन पत्ती में उतना अच्छे से फ्लेवर नहीं आती है जितना अच्छे से फ्लेवर डार्क ग्रीन पत्ते में आते हैं। तो हमें हमेशा जो अच्छे से प्रॉपरली बन जाते हैं पत्ते, जो पुराने पत्ते हो जाते हैं, उन्हें ही तोड़ के यूज़ करना चाहिए। ये हम लोग डायरेक्टली सब्जी में भी यूज़ करते हैं, इसे सुखाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और आप अपने टी में यूज़ कर सकते हैं। सुबह सुबह की चाय, ये सर्दी खांसी में भी बहुत फ़ायदे करते हैं, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं सर्दी खांसी में टी के साथ। मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब।